जंगली फूल, सर्दियों का पूरा मौसम नसरुद्दीन ने अपने बगीचे की देखरेक में बिताया। वसंत आते ही हर तरफ मनमोहक फूलों ने अपनी छटा बिखेरी। बेहतरीं गुलाबों और दूसरे शांदार फूलों के बीच नसरुद्दीन को कुछ जंगली फूल भी जांटते दिख गए। नसरुद्दीन ने उन फूलों को उकहारद कर फेक दिया। कुछ दिनों के भीतर वे जंगली फूल और खर्पतवार फिर से उगाये। नसुर्दीन ने सोचा क्यूं न उन्हें खर्पत्वार दूर करने वाली दवा का छिपकाव करके नश्ट कर दिया जाए। लेकिन किसी जानकार ने नसुर्दीन को बताया कि ऐसी दवाए अच्छे फूलों को भी कुछ हद तक नुकसान पहुचाएंगी। निराश होकर नसुर्दीन ने किसी अनुभवी माली की सलाह लेने का तैकिया। ये जंगली फूल, ये खर्पत्वार, माली ने कहा ये तो शादी शुदा होने की तरह है, जहां बहुत सी बाते अच्छी होती हैं तो कुछ अंचाही दिक्कते और तकलीफे भी पैदा हो जाती हैं, अब मैं क्या करूँ नसुर्दीन ने पूछा, तुम अगर उन्हें प्याल नहीं कर सकते हो तो बस नजरंदास करना सीखो, इन चीजों की तुमने कोई ख्वाहिश तो नहीं की थी लेकिन अब मैं तुम्हारे बगीचे का हिस्सा बन गई हैं